राजीव खंडेलवाल कह रहे हैं सीरियल लेफ्ट राइट लेफ्ट को अलविदा जिसका कारण इस सीरियल में गौरफ चोप्रा की एंट्री मानी जा रही है लेकिन फिलहाल खबर ये है कि राजीव ने एक फिल्म साइन की है जिसमें उनके साथ होंगी उनकी को स्टार आमना शरीफ भी जिनके साथ उनकी ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री तो काफी अची रही और ओफ स्क्रीन केमिस्ट्री भी काफी जबर्दस मानी जाती है जहां सीरियो लेफ राइड लेफ के लिए राजीव खांडलवाल अपने आखरी कुछ सीन्स शूट कर रहे हैं तो वही खबर ये है कि इन्होंने अपनी फेरिट को स्टार आमना शरीफ के साथ एक फिल्म साइन की है लेकिन फिल्हाल राजीव इस बात से पर्दे को उठाना नहीं चाहते मैंने और रामना ने भी तो कोई फिल्म साइन नहीं की है बहुत से लोग इंटरेस्ट दिखा रहे हैं हमारे में जाहिर सी बात है जब जोड़ी popular होती है तो बहुत से लोग कैश करना चाहते है हम दोनों बहुत ही clear हैं इस मामले में कि जब तक की characters demand नहीं करेंगे राजीव और रामना को तब तक हम साइन नहीं करेंगे सिर्फ इसलिए कि हम लोग popular है हम एक film साइन करने हैं मुझे से request की कि राजीव हम चाहते हैं कि character का definite end हो जिसकी वज़े से मैं अभी तक shoot कर रहा हूँ जब मैंने गौरब विस दक काम करना शुरू किया मुझे लगा कि थोड़ा पहले आगया होता गौरब तो अच्छा लगता और वो character बनाया भी इस तर से गया कि माना ये जाता है कि ये सीरियल भी राजीव के लिए वैसा stepping stone सावित होगा जैसे शारुखान के लिए सीरियल पाजी हुआ था मगर फिलहाल राजीव है busy एक product के endorsement में लोगों का compare करना बहुत ही गलत है शारुखान ने जो किया वो शारुखान ने किया और मैं अपना career अपनी instant के साथ follow करता हूँ सिरफ common बात थी कि शारुख ने भी एक आर्मी बेस सीरियल किया और मैंने भी एक आर्मी बेस सीरियल किया अब पॉजी का किरदार शारुख की तरह राजीव को भी स्टार बनाता है कि नहीं ये तो बाद में पता चल ही जाएगा मगर कम से कम रुपहले परदे पर उनके आने के सपने को तो पूरा कर ही गया पगोहर पीच जादा, जूम मुंबाई अलिवुट की अब तक की ताजा खबरें एंटर्टेंबिन्मिन्ट की दुनिया की सारी हल चले आपको मिलेंगी पॉपकॉन यूज में अनली अन जूम इसको देखो